लखनवु में हुई भाजपा कारसमित की बैठक में आत्म मन्थन से ज़ादा दूसरों पर चिंतन दिखाई दिया। भाजपा कारसमित इस वालों से कन्नी काटते दिखी। स्वागत भासन उपलब्दियों के गुरुगान के साथ बैठक का समापन हुआ। उम्मीद तो थी कि बैठक में लोकसवा चुनाओं में प्रिदेश में हुई पराजय के कारणों पर खुले दिल और दिमाग से मन्थन होगा। उन सवालों पर बात होगी जिनके कारण प्रिदेश में भाजपा कम से कम लोकसवा चुनाओं के मते नजर पहले नंबर से दूसरे नंबर पर जाती दिखी है। उन कारणों पर इमानदारी से चर्चा होगी जिनके कारण उत्रपदेश में भाजपा को अपेक्षित परणाम नहीं मिले। पर परदा डालने की कोशिश दिखाई दी। उपलब्दियों के बखान से घिशे पिटे शब्दों में हमेशा की तरह कारकताओं से जनता के बीच जाने का आवान किया गया। पैसे भी एक दिपशी इकार समित की बैठक में बहुत विस्तार से चर्चा होने की उमीद नहीं की जा सकती है। वह भी तब जब मंच पर अथकियों की लंबी लाइन हो और बकता भी कई हो। कोई चर्चा नहीं हुई जिस बात से भाजपा को लोकसभा चुनाओं में नुकसान हुआ। इस बात पर बैठक में कोई चर्चा नहीं हुई कि उन नेताओं पर क्या करवाई की गई। जिन्होंने 400 पार होने पर समिधान बदलने का बयान दिया था। मन्तन इस बात पर करने की जरूरत नहीं समझी गई कि पार्टी के कई प्रमुकनेताओं के इलाकों में भाजपा को कोई बोट नहीं मिला। इस सवाल पर भी कोई बात करने की जरूरत नहीं समझी गई कि अति पिछली जातियों में भाजपा के कोर बताता समझे जाने वाली जातियां क्यों छिटक गई सवालों पर मनन मंतन करने से जादा बेटक में नित्यतु का फोकस सफाई देने और राहूल अकलेश की सफलता से हिंदू समाज पर मरनाने वाले खत्रे के बारे में बताने पर रहा न्यूजडेक्स एन भारत